Madhya Pradesh के भिंड जिले के जंगल के बीचों बीच बसा रठियापुरा गांव आज की ये शाम कुछ ही देर में खूब अंधेरी काली रात में बदलने वाली है। शाम के 6:30 का वक्त है। दूर कहीं झुरमुटों के पीछे से डूबता सूरज, खेतों से लौटता किसान, चरकर लौटती गाय और उनके इंतजार में रंभाते बछड़े, चूल्हे में उपले भरती नई नवेली दुल्हनें। गांव में एक सेठ के आंगन में चारपाई पर 17-18 लोग बैठे बैठे बातें कर रहे हैं। बड़ी बड़ी दाढ़ी मूछे, खाकी कपड़े पहने ये लोग पास में रखी अपनी बंदूकों पर उंगलियां सहला रहे हैं। इसी वक्त भिंड से आई एसटीएफ की 15 कंपनियां गांव के चारों ओर फैल जाती है। एसटीएफ की 3 गाड़ियां आकर सड़क किनारे रुक जाती है। कुछ मिनट बाद खाकी वर्दी पहने 50 से ज़्यादा हथियारबंद एसटीएफ के जवान गांव के घरों की छत पर प्रकट होते हैं और अपनी एसएलआर राइफल की नलियां उस सेठ के मकान पर साधते हुए आसपास के मकानों की छत पर अपनी पोजीशन ले लेते हैं। एसटीएफ की 5 गाड़ियां नहर के पास आकर रुक जाती है। SP Vijay Raman, SSP BL Handa और DSP YS Goraiya strap zone पर नजर गड़ाए हुए हैं और स्टैंड बाय मोड पर है और मन ही मन ईश्वर से प्रार्थना भी कर रहे हैं। आज की रात विजय रमन की जगह कोई और निरा नास्तिक भी होता तो वो भी अपने दोनों हाथ जोड़कर भगवान से प्रार्थना कर रहा होता। अक्टूबर की ये घंघोर काली रात कुछ थी ही ऐसी। केम छो मजामा अरे मामा Paan Singh Tomar, जिसे पूरी दुनिया जानती है खूंखार डकैत के तौर पर, किसी के लिए हीरो था तो किसी के लिए विलेन, किसी के लिए डाकू या डकैत तो किसी के लिए रॉबिन हुड। पान सिंह के ऊपर मतभेद और बिल्कुल अलग अलग राय रखने वाले लोगों में भी एक बात पर सहमति जरूर है कि वह पूरे एक दशक तक Chambal घाटी में आतंक का पर्याय बना रहा था। Paan Singh Tomar, जिसके ऊपर 2 दर्जन से ज़्यादा अधिक लोगों की हत्या करने का आरोप था। हत्या के अलावा Paan Singh Tomar ने अपने जीवन काल में 50 से ज़्यादा लोगों का अपहरण किया। इसके अलावा सैकड़ों लूट और डकैती की वारदात को अंजाम दिया। Paan Singh Tomar, जिसको पकड़ने के लिए मध्य प्रदेश की सरकार ने 3 करोड़ से ज़्यादा रुपये खर्च कर डाले। Paan Singh Tomar जिसने 3 राज्यों की सरकार को, पुलिस को दिन दहाड़े तारे दिखवा दिए थे। भला उस Paan Singh Tomar को आखिर कैसे पकड़ा गया? उसके जीवन की उस आखिरी रात आखिर क्या हुआ था?
एक आदमी उस सेठ के घर से बाहर निकलता है हालात का मुआयजा करने। कंधे पर बंदूक टंगी हुई है, घुंघराले बाल बिना कंघी किए हवा में लहरा रहे हैं। जैसे ही वह सेठ के घर से बाहर निकला, गली में थोड़ा आगे बढ़ा तो एक घर की छत पर एक आदमी को देखता है। शाम हो चुकी है, हल्का सा अंधेरा है। छत पर खड़ा यह शख्स किसी को देख रहा है। गौर से देखा तो वह सेठ के मकान की ओर नजर गड़ाए खड़ा है। तभी उसके कपड़े का रंग पहचान में आया। वह समझ गया ये तो पुलिस वाला है। जैसे ही सेठ के मकान की ओर वह भागने लगा कि दूसरी छत से एक पुलिस वाले ने पिस्टल तान दी। वह समझ गया चारों ओर से पुलिस ने घेर लिया है। वह दबे पाँव उल्टा भागा, लेकिन दूसरी गली के एक मोड़ पर एसपी, एसएसपी और डीएसपी ने घेर लिया। तब एसपी विजय रमन तीखे तेवर में पूछते हैं, कहाँ है तुम्हारा सरदार? तब वह कहता है, मुझे क्यों मार रहे हो? तुम्हारा बाप मेरे पीछे है, अगर इतना ही दम है तो अपने बाप को मार कर दिखाओ। घुंघराले बाल वाला ये शख्स इतना आत्मविश्वासी था कि उसे कोई मार नहीं पाएगा। और यही बात Paan Singh Tomar भी कहता था। जी हाँ मेरा वीरो, वह जिस बाप की बात कर रहा था, एसटीएफ की 15 कंपनियां जिसे खल्लास करने आई हुई थी, वह है पूरे Chambal घाटी का अब तक का सबसे शातिर खूंखार Dacoit paan Singh Tomar. दरअसल हुआ यूं कि Paan Singh Tomar रठियापुरा गांव में अपनी पूरी फौज के साथ गांव के एक सेठ के घर रात का खाना खाने आने वाला था और ये बात एक मुखबिर के जरिए एसपी विजय रमन के कानों तक पहुंच गई। विजय रमन सुबह के सभी थानों की पुलिस और एसटीएफ को एकजुट कर आज की शाम रठियापुरा गांव को घेर लेते हैं। 1 अक्टूबर 1981, 7 बज रहे हैं। घुंघराले बाल वाला व डकैत पुलिस के कब्जे में है। इधर Paan Singh Tomar और उसके बाकी लड़ाकों को भी भनक लग चुकी है कि पुलिस ने चारों ओर से घेर लिया है। यहाँ सेठ के घर में 18 डकैत और बाहर पूरे गांव में फैले 118 पुलिस वाले। कहते हैं उस रात 7:30 बजे एसपी विजय रमन अनाउंस करते हैं, Paan Singh Tomar तुम चारों ओर से घिर चुके हो, भलाई इसी में है, अपने आप को अपने साथियों संग खुद को पुलिस के हवाले कर दो। लेकिन पान सिंह कहाँ मानने वाला था। ढाई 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 करती गोलियों की बौछार शुरू हो गई। पुलिस और डकैतों की राइफलें काली नागिन बन चुकी है। अंधेरी रात में धार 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 चलती गोलियों से निकलने वाली रोशनी मानो पूरे गांव को बिजली की तरह जगमगा रही है। अपने घरों की खिड़कियां दरवाजे बंद कर अंदर बेबस लाचार बैठे लोग थर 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 कांप रहे हैं और बाहर मौत तांडव मचा रही है। उस दिन मानो Chambal नदी में पानी नहीं खून बह रहा था और नदी में मछलियां नहीं लाशें तैर रही थी। करीब रात के 12:30-1 बजे तक मुठभेड़ चली। जब तक गोलीबारी थमी तब तक रात के 1 बजे 10 मिनट का वक्त हो चुका था। जब पुलिस ने जाकर देखा तो 9 डकैतों की लाशें पड़ी हैं और इन्हीं में से एक लाश थी Dacoit paan Singh Tomar की।
इधर अपने सरकारी आवास में बैठे तत्कालीन मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह की बेचैनी भी बढ़ती जा रही थी कि तभी उन्हें खबर मिली Paan Singh Tomar मारा जा चुका है। सोचो, मुख्यमंत्री जिसके मरने की दुआ कर रहा था, क्या वाकई में Paan Singh Tomar इतना बड़ा डकैत था? तो सुनो मामा, जब बीबीसी इस रिपोर्ट को चलाता है कि भारत में खूंखार डकैत जो एक मुठभेड़ में मारा गया, और तब धीरे धीरे पूरी दुनिया ने पान सिंह की कहानी सुनी। इस कहानी को सुनने जानने के बाद पान सिंह के लिए हर एक शख्स के अंदर हमदर्दी बढ़ने लगी। डकैत अपराधी के प्रति हमदर्दी, जी हाँ, क्योंकि पान सिंह की कहानी खून से लिखी गई है। 1 जनवरी 1932 को मध्य प्रदेश के छोटे से गांव भिडोसा में ईश्वरी सिंह के घर पान सिंह का जन्म हुआ। ईश्वरी सिंह के पिता यानी पान सिंह के दादाजी ने दो शादियां की थी। पहली बीवी से उन्हें ईश्वरी सिंह और दूसरी बीवी से उन्हें दयाराम नाम के बेटे हुए। दादाजी की मृत्यु के बाद खानदानी जमीन का बंटवारा हो गया और जो जमीन ईश्वरी सिंह के हिस्से में आई थी उससे पूरे परिवार का गुजर बसर करना आसान नहीं था। पान सिंह भी जानते थे जो जमीन उनके पास है उससे कुछ होने वाला नहीं, लिहाजा उन्होंने अपने लिए दूसरा रास्ता चुन लिया। वह सेना में भर्ती हो गए। आखिरकार 49 में राजपूताना राइफल में सोल्जर के रूप में पान सिंह भर्ती हो गए। जल्दी Paan Singh Tomar के काम को देखते हुए प्रमोट कर दिया गया और अब वह रुड़की में तैनात बंगाल इंजीनियर्स रेजिमेंट के सूबेदार के तौर पर तैनात किए गए। जब Paan Singh Tomar आर्मी ज्वाइन करने के बाद ड्यूटी पर पहले दिन हेडक्वार्टर पहुंचे, कहा जाता है ड्यूटी पर पहले ही दिन किसी वजह से Paan Singh Tomar लेट पहुंचे, जिसके चलते उनके ऊपरी अधिकारी ने टाइम डिसिप्लिन सिखाने के लिए उन्हें पनिश किया और ये पनिशमेंट थी आर्मी ग्राउंड के 20 चक्कर लगाने की। बस फिर क्या था, अधिकारी ने कहा दौड़ो, और उधर पान सिंह ने दौड़ना शुरू किया। लेकिन शायद Paan Singh Tomar को इस बात का अंदाजा भी नहीं था कि ग्राउंड के ये 20 चक्कर उनकी जिंदगी बदलने वाले हैं। पान सिंह को दौड़ते देख अधिकारी सरवण सिंह ने उनके अंदर छिपे हुनर को पहचान लिया। बस फिर क्या था, सोल्जर पान सिंह बन गया एथलीट। और अपने स्पोर्ट करियर के शुरुआती दिनों में पान सिंह 400 और 800 मीटर की दौड़ किया करते थे, लेकिन सरवण सिंह और ग्रुप कोच निरंजन सिंह के कहने पर उन्होंने 3000 किलोमीटर दौड़ने का फैसला किया। रे मामा, बहुत कम समय में हार्डवर्क और डेडिकेशन के चलते Paan Singh Tomar ने नेशनल लेवल कंपटीशन में एक अलग पहचान बना ली थी। एक के बाद एक कंपटीशन में जीतकर पान सिंह ने 88 मेडल अपने नाम किए। लेकिन अब पान सिंह ऐसा कुछ करने जा रहा था जिससे वह पूरे भारतवर्ष में एक आइडल बनने वाला था। 1958 में नेशनल गेम्स में पान सिंह ने 300 मीटर दौड़ को 9 मिनट और 12 सेकंड में पूरा कर लिया और इसी के साथ पान सिंह ने बना लिया एक रिकॉर्ड। पान सिंह की इस रिकॉर्ड को दशकों तक देश का कोई दूसरा खिलाड़ी तोड़ नहीं पाया था। इस रिकॉर्ड के चलते पान सिंह सुर्खियों में आया। जब 1958 में टोक्यो में ओलंपिक हुआ तो उसमें पान सिंह ने भी हिस्सा लिया, लेकिन अच्छे जूते ना होने की वजह से वह हार गए। इधर गांव में उनकी ज़मीन को लेकर विवाद भी काफ़ी बढ़ चुका था और 70 के दशक में आर्मी से इस्तीफा देकर पान सिंह अपने गाँव लौट आए, जहां एक नई चुनौती, एक नई कहानी उनका इंतजार कर रही थी। इधर गांव आने पर उन्हें पता चला उनके बड़े भाई माता दीन ने उनके हिस्से की ज़मीन बगैर उनकी मर्जी के भिडोसा के दबंग बाहुबली और पान सिंह के ताऊ के बेटे बब्बू सिंह के पास गिरवी रख दी है। इस मुद्दे को लेकर पान सिंह और बब्बू सिंह के बीच विवाद शुरू हो गया। जब मामला बातचीत से हल नहीं हुआ तो पान सिंह ने कानून का दरवाज़ा खटखटाया। पुलिस, कलेक्टर, मजिस्ट्रेट, पान सिंह ने एक के बाद एक हर एक दहलीज खटखटाई जहां से मदद की उम्मीद की जा सकती थी, लेकिन हर जगह से उन्हें निराशा ही हाथ लगी। एक रोज की बात है, बब्बू सिंह अपने भाई चंदल सिंह और कुछ दबंग को लेकर पान सिंह के घर पहुंच गया, जहां उसने पान सिंह की वृद्ध मां को खूब मारा पीटा और इतना मारा कि उनकी मौत हो गई। लेकिन मरते मरते माँ एक वादा ले गई कि तू वाकई में मेरा खून है तो अपनी माँ को मारने वाले को खत्म कर देना। बस फिर क्या होना था, बचपन से ही उसके अंदर आग भरी पड़ी थी। एक चिंगारी काफी थी आग को ज्वालामुखी बनने में, और उस दिन चिंगारी भी लगी और ज्वालामुखी भी फटा। पान सिंह ने कट्टा उठाया, निकल पड़ा बब्बू सिंह, चंदेल सिंह और हवलदार सिंह को भरे बाजार गोलियों से भून डाला। और अब ये ज्वाला Bihaad की ओर आगे बढ़ी। अपने परिवार और रिश्तेदारों का गैंग बनाया। पान सिंह एक सोल्जर था, मिलिट्री ट्रेनिंग ली थी। उसने अपने लड़ाकों को मिलिट्री ट्रेनिंग देकर बिहार के सबसे खूंखार शूटर बनाए। इस तरह बिहार के जंगल में सरकार, प्रशासन और बाहुबलियों की दमनकारी नीति का मारा एक समय का सोल्जर, जाबाज, एथलीट बन गया खूंखार डकैत। पान सिंह रात के अंधेरे में धावा बोलता था। कहते हैं चित्ते की चाल और पान सिंह की नाल पर कभी संदेह नहीं करते। खैर, लूट डकैती अपहरण करते करते वह तीन तीन राज्यों की सरकार के लिए परेशानी का सबब बन गया। 1977 की वह काली रात जब पावा पावोटा गांव में एक गुर्जर के घर पान सिंह अपने साथियों संग रुका, लेकिन कुछ ही देर बाद पुलिस वहां आई। मुठभेड़ हुई जिसमें पान सिंह का भाई माता दीन मारा गया। पान सिंह को शक हुआ इसी घर वालों ने पुलिस को मुखबिरी की होगी। इसी के चलते पान सिंह तोमर गैंग ने पावा गांव के 9 गुर्जरों को गोली मार दी, जिनमें से 6 की मौत हो गई। इसी हत्याकांड के बाद पान सिंह तोमर मध्य प्रदेश पुलिस की हिट लिस्ट में टॉप पर आ गया।
तब एमपी के तत्कालीन मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह ने कहा था कि वह दिवाली पर दिए तब तक नहीं जलाएंगे जब तक Paan Singh Tomar पकड़ा नहीं जाता। और फिर वही हुआ जो हर एक आतंक के साथ होता है, एक रात पान सिंह अपने वजूद के साथ मिट्टी में मिल गया। तो भाई लोग ये थी कहानी। चलो इस गुज्जू भाई का राम राम, मिलते हैं फिर।